कि भारतीय जनता पार्टी का और जेजेपी का, दुष्यंत चौटाला का और भारतीय जनता पार्टी का अगर समझौता चलेगा हरियाणा में तो वीरेंद्र सिंह नहीं रहेगा भाई ये बात साफ़।
यह है चौधरी वीरेंद्र सिंह। कड़वे बोल जो हैं जेजेपी के खिलाफ बोलते रहे हैं, लेकिन आजकल जो है शांत नज़र आ रहे हैं। शांत इसलिए नज़र आ रहे हैं कि ज़्यादा बोलबाला जो है बीजेपी को पसंद नहीं है। अगर जो खिलाफ बोलते जाओगे तो टिकट जो है उसकी कैंसिल हो सकती है। ऐसे कई मामले जो हैं बीजेपी ने दिखाए भी हैं और कई जगह पर जो मौजूदा एमएलए हैं, मौजूदा एमपी हैं, उनकी टिकटें भी जो हैं वो भी काटी हैं। शायद इसी को लेकर जो है चौधरी वीरेंद्र सिंह शांत होते नजर आ रहे हैं। अब मामला जो है फंसा हुआ है। टिकटों को लेकर जेजेपी ने पूरी गेम जो है बीजेपी के पाले में फेंकी हुई है। बीजेपी से दो टिकटों की मांग की जा रही है। हालांकि भी पांच मेंबरी जो कमेटी बनी है वो बीजेपी के शीर्ष नेताओं से बातचीत करने के लिए तैयार है, बातचीत करेगी। हिसार सीट तो मांग ही रहे हैं। हिसार सीट से अगर जेजेपी को टिकट मिल जाती है तो दिग्विजय चौटाला को जो है वहां से चुनाव लड़वाया जा सकता है। उचाना से आपको पता है दुष्यंत चौटाला जो हैं अभी विधायक हैं और सरकार में उप मुख्यमंत्री हैं, तो हिसार से सांसद चौधरी वीरेंद्र सिंह के बेटे हैं। वीरेंद्र सिंह गाहे ब्याहे जो है जेजेपी के खिलाफ बोलते रहते हैं, लेकिन आजकल वो शांत इसलिए हैं क्योंकि बीजेपी के खिलाफ या पार्टी के खिलाफ जो भी गतिविधियां करते हैं पार्टी उन्हें शांत करके घर पे बिठा देती है। ऐसा मामला कई बार आपने देखा भी होगा और सुना भी होगा कि बीजेपी एक ऐसी पार्टी है कि शांतिपूर्वक जो काम कर रहे हैं लोग, जो शांत होकर काम कर रहे हैं, जो भी नेता हैं, उसको उठाकर जो है एमपी और जो एमएलए का इलेक्शन है वो लड़वा देती है। अगर जो आप ज़्यादा बोलोगे तो शांत हो जाओगे। शायद ये बातें कुलदीप बिश्नोई को भी पता है और जो कांग्रेस या अन्य पार्टियां छोड़कर बीजेपी में आए हैं सबको पता है कि शांत होकर काम करते जाओ तो टिकट मिल जाएगी, अगर जो ज़्यादा हवा में उड़े तो टिकट कैंसिल हो जाएगी। इसी को लेकर जो है चौधरी वीरेंद्र सिंह आजकल शांत नजर आ रहे हैं। आपको याद होगा जींद में मेरी आवाज़ सुनो रैली जो वीरेंद्र सिंह ने की थी, उसमें जेजेपी के खिलाफ जो है खुलकर बोले थे। जेजेपी के खिलाफ उन्होंने खुलकर एक ही बात कही थी कि अगर जो जेजेपी और बीजेपी का गठबंधन रहा तो बीजेपी को वो आ, रहा तो बीजेपी के साथ वो नहीं रहेंगे। अभी जो सूचना मेरे पास आ रही है कि जेजेपी का पूरा दबाव इस समय बीजेपी के ऊपर है, दो सीटों पर मांग की जा रही है। अगर जो हिसार सीट जेजेपी के खाते में चली जाती है तो दिग्विजय चौटाला को जो है जेजेपी चुनाव लड़वा सकती है। उचाना सीट जो है वो भी दुष्यंत चौटाला छोड़ना नहीं चाहते, लेकिन बीजेपी जो है अनदेखी जो है इन चौधरी वीरेंद्र सिंह की भी नहीं करना चाहती, उनको भी अनदेखा नहीं करके चलना चाह रही बीजेपी, क्योंकि काफ़ी संख्या में जाट वोट जो हैं वो चौधरी वीरेंद्र सिंह के साथ खड़े हुए नजर आ रहे हैं। आपने रैली में भी देखा और किसानों के समर्थन में बीजेपी में रहते हुए भी जो है चौधरी वीरेंद्र सिंह ने खूब बातें कही हैं। और खिलाड़ियों वाला मसला जो है आप लोगों को पता होगा, महिला खिलाड़ियां जो खिलाड़ी जो प्रदर्शन कर रही थी उनके बारे में भी खुलकर बोले थे। और पार्टी को ये पता है कि अगर जो वीरेंद्र सिंह को अनदेखा कर दिया तो भी उनकी मुसीबतें जो है बढ़ सकती हैं, और जेजेपी को भी अगर वो अनदेखा करती हैं तो इसका खामियाजा जो है उनको भुगतना पड़ सकता है। इसलिए बीजेपी जो है बड़े सोच समझ के कदम रख रही है इस सारे मामले में। तो ना दुष्यंत चौटाला की पार्टी को नाराज कर सकती है और ना ही चौधरी वीरेंद्र सिंह को नाराज कर सकती है। ऐसे में पेच जो है बड़ी बुरी तरह जो है फंस गया है। पार्टी सोच समझ के जो है फैसला ले सकती है। ऐसा भी हो सकता है कि अगर जो हिसार सीट जो है दुष्यंत चौटाला की पार्टी जेजेपी को दे दी जाए तो उचाना सीट में आके जो विधानसभा चुनाव है उचाना सीट के लिए जो है दुष्यंत चौटाला को मना सकते हैं कि ये उचाना सीट जो है चौधरी वीरेंद्र सिंह के परिवार को दे दिया जाए। अगर जो दुष्यंत चौटाला नहीं मानते, हिसार सीट भी लेते हैं तो उचाना सीट भी जो है अपने खाते में रखते हैं, तो चौधरी वीरेंद्र सिंह फिर से कोई बड़ा फैसला जो है ले सकते हैं। हालांकि बड़ा फैसला क्या होगा ये अभी भविष्य के गर्भ में है, लेकिन अभी तक जो है मामला फंसा हुआ है। अभी सीटें जो है डिक्लेयर नहीं हो रही। हरियाणा की अभी एक भी सीट जो है अभी तक डिक्लेयर नहीं की गई। इसी को लेकर जो है पार्टी सोच समझ के कदम रख रही है। रोहतक की सीट में भी जो है अभी पेच फंसा हुआ है। अरविंद शर्मा जो है कद्दावर नेता रहे हैं, उनकी टिकट जो है वो भी कटती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। जैसा कि सूत्र बता रहे हैं, अगर जो अरविंद शर्मा की टिकट काट दी जाती है तो अरविंद शर्मा भी जो है बड़ा फैसला ले सकते हैं, क्योंकि करनाल लोकसभा में अरविंद शर्मा की पूरी जो है पैठ है। अगर जो किसी भी पार्टी से, अगर जो बीजेपी छोड़कर अरविंद शर्मा किसी भी पार्टी से आते हैं तो उनके लिए करनाल लोकसभा का चुनाव जीतना बड़ा ही आसान होगा। अब क्योंकि बात हम जेजेपी और बीजेपी और चौधरी बीरेंद्र सिंह की कर रहे हैं, अभी मामला सारा बीजेपी के पास है। बीजेपी जो है किसे खुश करती है, किसे नाराज करती है। एनडीए में जो घटक दल है जेजेपी, उसको भी नाराज नहीं करना चाह रही, उसको भी किसी तरह जो है मनाने की जो है कोशिशें वो चल रही हैं। अभी जो सूत्र बता रहे हैं, अभी जेजेपी की बीजेपी के साथ किसी भी तरह की जो है अभी बातचीत तो शुरू नहीं हुई। अभी सिर्फ जो है इशारा दिया गया है कि हमें जो है दो सीटें चाहिए।
दो सीटें नहीं मिलती तो भी जो है मामला फंस सकता है। हिसार और उचाना सीट का जो मामला है वो भी फंस सकता है। वीरेंद्र सिंह नाराज होंगे, वीरेंद्र सिंह मानेंगे, वो भी अभी जो है वीरेंद्र सिंह जाने। और दुष्यंत चौटाला ने अपनी जो गेम गेम जो है वो खेलनी शुरू कर दी है और अपने जितने भी कैंडिडेट जो चुनाव लड़ना चाह रहे हैं, जो उनके कार्यकर्ता हैं, उनको आदेश भी जो है जारी कर सकते हैं। तो फिलहाल अभी ये है कि दस लोकसभा सीट पर उम्मीदवार ढूंढने के लिए जो है जेजेपी ने अपने कार्यालय जो हैं वो भी खोल दिए हैं और पूरी की पूरी टीमें जो हैं अलर्ट कर दी गई हैं। शायद हो सकता है कि इनको भी अंदेशा हो कि बीजेपी जो है उन्हें दो सीटें ना दें और ऐन वक्त पर जो है उनकी एक सीट वो भी काट दी जाए। इसी को लेकर जो है जेजेपी भी तैयार चल रही है। इस बार जो है मुकाबला जो है बड़ा दिलचस्प होने जा रहा है, क्योंकि कांग्रेस भी जो है दावे कर रही है, कांग्रेस के साथ आप पार्टी आ गई है और कांग्रेस भी प्रफुल्लित हो रही है और आप पार्टी भी जो है प्रफुल्लित हो रही है कि मिलकर जो है चुनाव लड़ रहे हैं। दोनों पार्टियां एक दूसरे को देखकर जो है वो चल रही हैं और इधर बीजेपी ने जो है वो भी अभी नब्बे विधानसभाओं में जो है अपने कार्यालय खोले हैं। तो फिलहाल अब देखना होगा कि वीरेंद्र सिंह नाराज होंगे, मानेंगे, पार्टी छोड़ेंगे, कांग्रेस में वापस जाएंगे, ये भविष्य के गर्भ में है। लेकिन ये तय जरूर है कि उचाना सीट जो है चौधरी वीरेंद्र सिंह छोड़ना नहीं चाहते। आपका इस वीडियो को लेकर क्या कहना है हमें।